सबसे पहले Wind Wheel का जितनी एरिया में बेस बैठेगा उतनी एरिया का खुदाई होगा और इसका ऊपर कुछ मोटी और कुछ पतली रॉड का यूज करके इसका स्ट्रक्चर बनाया जाता है और इसका ऊपर कंक्रीट का एक मोटी लेयर बिछाई दिया जाता है। फाइनली इसका बेस बन के रेडी हो गया। अब मोटी स्टील का पाइप एक के ऊपर एक को रख के आपस में कस लिया जाता है। अब इसका मेन पार्ट यानी कि जनरेटर को ऊपर रखा जाता है। Then इन पंखों को एक के बाद एक करके फाइनली तीन पंखों को लगाया दिया जाता है। अब हमारा Wind Wheel इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए रेडी हो गया। काम करने के समय कुछ गलती हुई तो परिणाम कुछ ऐसा ही होगा।